बिस्म्लाइ अख्मार याखिम आई पास पैना नेक्चे रहे तो देखते हैं इसको कि कहता है इस थेयरम में कि अगर सीक्वंस एक्स जो यह कनवर्ज करें समार एक्स को सीक्वंस जी कनवर्ज करें यह सीक्वंस जी जो यह नॉन जिरो यह नंबर की सीक्वंस है और कनवर्ज करती है एक नॉन जिरो नंबर जी को तो कहता है कि कोशन्ट सीक्वंस जो एक्स बैजी है ये कनवर्ज करेगी समाद एक्स बैजी को ये हमने प्रूफ करना है तो हमें गेमन है कि ये जी एन नौन जिरो रियर नंबर की सीक्वंस है तो इसकी रैसी प्रोकल सीक्वंस है वन बाई जीन ये भी नॉन जिरो रियर नंबर की सीक्वंस होगी और यह हम प्रूफ कर देंगे कि यह वन बाई जीन को करूफ करती है यह हम करेंगे कि यह कि हम खुद से प्रूफ करेंगे कि वन बाई जीन जो सीक्वंस है सबर्च करती है वन विजी को यह न हम प्रूफ करेंगे पहले फस्तक्ण में तो हम क्योंकर जी नॉन जी्रो अھतु जी मार्ड ज Discovery बीए 90 नंबर होगा जब 90 नॉन नंबर को तू से ड्य्वैड Cafies को और դो क्यों करती है दो आ को हर एपसी लान के लिए कोई नहीं नेचरल नंबर मिल जाय गा के बान तो यहां हम एपसीलान जो हो एफ यो यहückं को कह रहे हैं तो इस एपसीलान के लिए में जो पार मेले गाफ के वन इस तरा कि ZN माइनस Z less होगा अलफा से फराल N greater equal to K1 अच्छा अब यहां हमेशां यह यह हम यूस कर सकते हैं A को रिपलेस कर देते हैं ZN से और B को रिपलेस कर देते हैं Z से तो हमें यह चीज मिल जाएगी अब बाइ डेफिनिशन यह हम जानते हैं कि अगर एक्स माड लेस हो ए से लिख सकते हैं कि माइनस ए लेस तेन एक्स लेस तेन ए तो यहां इसी तरह हमने एक्सपैंड कर दिये तो यह अफ़ कॉर्स माड उसने गलती से लगा दी है यह नहीं हैं कि यह हो जाएगा अब यह हमें पता है कि जी एन माइनस जी लेस एलफा से जब माइनस से मल्टिपलाई करेंगे तो यह चेंज हो जाएगे माइनस एलफा दर आजाएगा माइनस जी एन माइनस जी जो है यह दर आजाएगा तो माइनस एलफा स्टिक्ली लेस है स्ट्रिक्टी लेस हो गए यहां पर स्ट्रिक्टी लेस सिर्फ एक्वल नहीं आएगा इस से और यह लेस है इस से देखें इस से अब हम करते यह हैं कि करते हैं यह तो यहां से अगर आप इसको थोड़ा सब देखें तो यह इस इसकी जरूरत नहीं है में इस इसकी लास की जरूरत यहां स्टिक की अलफ़ा है तो हम इस जी को इदर ले आएं तो जी माइनस इलफ़ा लेस तैन जी एन यह स्टिक लेस इकुल वाड़ी आप्शन नहीं है अलफ़ा की जगह इसकी वैले लगा दी है तो जी माड़ बाई टू लेस तैन जी एन है और यहां से दोनों का रैसी पर उकल लिया तो हमारे पास वन बाई जी एन माड़ लेस तैन टू पाई जी किन के लिए फ़र आल एन गिरेटर रिकुर्ट टू के वन के वन तो यह हमने फस्ट टेप में ड्राइव कर दिया है अब हम करते हैं कि नेक्स पेज की तरफ चलते हैं यह नेक्स पेज है मारे पास थोड़ा सा जूम इन कर लेते हैं इसको मैंने का लेता हूं तो अब हमें पता है कि इसको कॉंसेडर करते हमने परूफ तो वैसे के लिए करना है कि वन बैजी एन अपरोच करता है वन को तो इसके लिए हम यह चीज कॉंसेडर कर लेते हैं अलसेम लिए है और कुछ भी नहीं किया माड अलग अलग उपर वाले पर लग नीचे वाले पर लग और वान बैजी एन लेस था यह मने लास्ट एक्वेशन पर देखा ता टू बैजी से तो यहां स्टिक की लेस है तो आपके पास यह फिर यह चीज इसकी को लो जाएगा इसका मतलब है वान बैजी एन माइनस वान बैजी एन माइनस जी वान बैजी लेस आगया हमारे पास टू जी एन माइनस जी माड बैजी स्केर से अच्छा अब हमें पता है कि जी एन किसको कनवर्ज करती है गेन जी को तो हम अब एपसिलान यह सारे को चूज कर लेते हैं मीन वान बैटू एपसिलान होल मार तो इसके लिए हमें जो नेया नेचरल नमर में लेगा वो के टू होगा तो यहां यह है कि फर आल एन ग्रेटर के टू इन मैसे मैक्सिमम चूज कर लेते हैं तो वन बाइजर डैन यहां पर इसकी वैडियू यहां लगा देंगे तो यह हमारे पास मिल जाएगा यह मिलने का मतलब है कि लिए वन बाइजी एन कनवर्ज कर दी यह वन को अब हमने एक थिरम पढ़ा हुए है कि अगर दो सि ρभी एक्सन और वन बाइजी एन दोनों कनवरज कर रही है तो यह नका प्रोड़क्ट वीड़ियों किस नंबर को कनवर्ज कर एक रिखाओा वह एक्स betे को कंवर्ज करेगा यह यह ड не एक्सन कर नवाज कर एक्सन बैजी एन कर दो एक्स बैजी को यह हमने प्रूफ करना था अच्छा नेक्स्ट यह यह एक और यह हमारे पास थे रहा है कि कि यह हमने प्रूफ करना है इसको देखें जरा हमने प्रूफ यह करना है कि अकर एक्सन एक से कनवर्जेंट सीक्वंस हो रियल नंबर्स की और इसकी तमाम टर्म जो है वो ना ना में तमाम टर्म जो है वो सारी पाजिटिव हों तो कहता ही यह सीक्वंस जिस नंबर को कनवर्ज करेगी वो भी नान नेगिटिव होगा तो हमने प्रूफ तो यह करना है कि एक्स जो है वो ग्रेटर देना रिकॉर्ट जीरो है तो हम इसको कंट्रडिक्शन से प्रूफ करते हैं हम यह माल लेते हैं कि एक्स लेस है एपसिलान जीरो से जब X less than Epsilon है तो हम अगर इसको माइनस से मिल्टिपलाई करें X को तो निया नमबर बनेगा और उस पाजिटिव नमबर को हम Epsilon के नमबर दे रहे हैं यहाँ Epsilon पर पाजिटिव है अब Epsilon क्योंके पाजिटिव है तो हमें लाजमी तोर पर इसके लिए जो नमबर निया मिलेगा यहाँ Epsilon एक पाजिटिव नमबर है जो हमने ले लिए है तो क्योंके X and Converge करती है X को तो हर Epsilon के लिए कोई नेचरल नमबर मिलेगा इस तरह के X and Minus Epsilon for R and greater or equal to K के लिए तो स्मार्ट को खोल देते हैं यहां से आजाएगा माइनस माइनस Epsilon less or equal to X and Minus Epsilon सब को X add कर देंगे तो यह हमारे बास बन जाएगा अब यहां हम N वो तुमाम रख सकते हैं जो केक एकुल हों या केसे बढ़े हों तो हमने यहां पर N को केक एकुल जूस कर लिए इसका मतलब है X के जब है वो less है X plus Epsilon से X की जगए इसकी वैली लगा देते हैं डियाट मिन X के 0 आ गई है जबकि तो हमें पता है कि इसकी तमाम टर्म जो है वो 0 से बढ़ी है कोई भी 0 से चोटी नहीं हो सकती तो यहां X के 0 से चोटी आ रही है मतलब है यह कंट्रिडिक्शन है सही सा पोजीशन यह है कि X 0 से बढ़ा या फिर 0 की एकुल है तो यह हमने प्रूफ करना था नेक्स थिए और हम यह है कि अगर एक स्टीवस्स X है और एक स्टीवस्स Y है इस तरह कि यह दोनों कर्वर्जन्ट स्टीवस्स है रही है यह नंबर्स की और इनका रिलेशन यह है कि X N Lesser Equal To Y N यह अट मिन X 1 Lesser Equal To Y1 X 2 Lesser Equal To Y2 X 3 Lesser Equal To Y3 तो हमने यह प्रूफ करना कि सिक्वेंस जिन नमबस को कनवर्ज करती हैं वो नमबस का रिलेशन भी यह यह मिन एकस एंड जिसको कनवर्ज करती है वो नमबर लेस होगा उस सिक्वेंस उस नमबर से जिसको सिक्वेंस वाई एंड कनवर्ज करती है तो हम दोनों के डिफरेंस को कह रहे हैं ZN means Z1 होगा Y1-X1 Z2 होगा Y2-X2 Z3 होगा Y3-Z3 तो दोनों तरफ limit impose करते हैं अच्छा जब limit impose करेंगे तो देखे ना अभी थोड़ी देर हमने पहले पढ़ाया कि यह अब देखे ना इक रिकोड़ी जीरो हो जाएगा क्यों क्योंकि यहां से तो जी एंड जो है इक गिरेटरा रिकोड़ी जीरो है तो आफकोर्स जी एंडिस नमबर को कनवर्ज करेगी वह नमबर भी जीरो से बढ़ा होगा तो फिर हम यह लिख सकते हैं और इदर लेमाट अगल अपलाई करेंगे तो यह बन जाएगा अच्छा फिर हम एक्स हैं कदर लेंगे यहां थोड़ा से इगालत लिखाई इसको यह लिखना चाहिए तो लेमेट एक्स एन लेसर इकवर डू लेमेट वाए अन यह इसको थोड़ा सा अरेंज करके दिखेंगे तो यह आपके पास यह प्रूफ हो जाएगा जो हमने प्रूफ करना था यह नेक्स थेरम था उसके बाद नेक्स थेरम की तरुफ चलते हैं नेक्स थेरम देखें यह एक सीक्व करेंगे वह भी लाए करेंगा ए और बी के दरम्यान तो हम जो सीक्वंस है एक राखर हैं एक सीक्वंस ले रहे हैं कॉंस्टन्ट सीक्वंस की तमाम टर्म भी है तो आफकोर्स वाई जिसको कनवर्ज करेंगे वह भी नंबर भी होगा यहां सिंपली दोना तरफ लिमिट अपलाई कार दिए एक लिमिट ए रहती है बी के लिमिट भी रहती है तो यह हमारे पास एजी ली प्रूफ हो जाएक नेक्स्ट स्क्वीज थे और हम बहुत सिंपल है कहता है तीन सिक्वंस एं एक्स एन वाइए जी एन इस तरह रिलेश है कि एक्स एन लेसरी कोड़ वाइन वाइन लेसरी कोड़ जी एन तो कहता है अगर एक्स एन जिस नंबर को कनवर्ज करती है जी एन भी उसी को कनवर्ज अगर करे तो लाजमी तो पर वाइन भी फिर उसी नंबर को कनवर्ज करेगी तो कह हम यह माल लेते हैं कि एक्स एन औ तो कोई چτι नेशुरी मिलेगा तो जहां जो मिले गास के ओन कहाँ कह देते हैं और जीन वीकीव कि अन्वर्ज करती है यहाँ एफसिलान के बाद लघा वह को के डू कह देते हैं के अब कि हम चूज कर लेते हैं इन दोनों मैंसे जो मैक्सिमम है के वन और के टू मैंसे थोड़ा सा मुस्टेक उसने कर दिया लग लग ले के फिर मैक्सिमम जूस करना अब भाई आते पौदिस से ये वन ने सब मैंसे सब्ट्रेक्टम ने कर दी है जही अगर इस मार्ड़ को आप खोलेंगे तो आपको माइनिस एपसीलान लेस मिल जाएगा एकस एं भाईनिस एल से ह और ये उपर से नजर आ यहांज को खोलेंगे तो शीन अपसीलान से आपको सिरफ इस से किंसट ने तो माइनस एपसonder लेस य यान माइनस एल माइनस एपसिलान फरालन एकुर टू यहां से माड की डेफिनिशन अप्लाई करेंगे तो जीन भी कनवर्ज कर जी कि एल को यही स्क्वीज ठेरोम है यही हमने प्रूफ करना था तो आज के लिए इतने काफी है नेक्स लेक्चर को बात में देखेंगे अलाँ आफ